हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे ही होंगे। आज हम आप लोगों के लिए बहुत हेल्दी रेसिपी लाए हैं दलिया की। तो पहले हमने सारी सब्ज़ियाँ आपको दिखा दी हैं जो कट करके रख लिया है। और एक कुकर ले लिया है, उसमें हमने डाल दिया है देसी घी, एक चम्मच जीरा। घी गर्म होने के बाद एक थोड़ी सी हींग डाल दिया है तड़के में और दो हमने मिर्च बड़े बड़े टुकड़े में कट कर लिया है क्योंकि कहीं कड़वी ना हो जाए, क्योंकि बुज़ुर्गों को भी खाना होता है तो उनको मिर्च लगने लगती है। तो जो है बड़े बुज़ुर्ग लोग कड़वा ज़्यादा नहीं खा पाते हैं। तो डाल दिया है मैंने यहाँ पे दो बारीक प्याज कट करके तड़के में और उसके बाद इसमें डाल दिया है आधा चम्मच हल्दी, वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला, वन फोर्थ चम्मच हमने डाल दिया है काली मिर्च, आधा चम्मच धनिया और थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च डाली है। मैं लाल मिर्च यूज़ नहीं कर रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि पापा मम्मी को भी खाना होता है। और ये हमने यहाँ पे डाल दिया है एक टमाटर कट करके इसमें थोड़ा सा नमक। अब इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद में अगर आपको लगे कि आपके मसाले जलने लगेंगे तो आप थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर दीजिए, लेकिन हमारे मसाले अभी जल नहीं रहे हैं, टमाटर हमने डाला है उसमें। और उसकी इसी के साथ मैं सारी सब्ज़ियाँ इसमें साथ में ही ऐड कर दूँगी फ्रेंड्स। मैं टमाटर गलाऊँगी नहीं, क्योंकि मैं दलिया बना रही हूँ, नमकीन दलिया जिसको आप लोग बोलते हैं, तो उसमें थोड़ी सब्ज़ियाँ कुछ खड़ी खड़ी सी रहती हैं तो अच्छी लगती हैं, टमाटर वगैरह थोड़ा दिखना चाहिए। तो अब हमने सारी सब्ज़ियाँ ऐड कर दिया है इसमें, आलू, गाजर, मटर, थोड़ी सी बंद गोभी बारीक चॉप करके सब्ज़ी आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो दलिया का पैकेट मैंने आपको दिखा दिया है फ्रेंड्स, और ये देखिए दलिया मैंने निकाल लिया है। वैसे तो ये रोस्टेड दलिया है, लेकिन फिर भी एक बार घी डाल के थोड़ा सा इसको मैंने रोस्ट कर लिया है। और उसके बाद अब इस दलिया को इन सब्जियों में मिक्स कर दूँगी। तो सब्ज़ी की जब भी आप दलिया बनाइए तो थोड़ी सब्ज़ी की क्वांटिटी ज़्यादा रखिए और दलिया जो है चाहे थोड़ा कम ही रखिए। तो ये एक कटोरी दलिया हमने ले लिया है फ्रेंड्स भर के। और दलिया में सब्ज़ी हमको ज़्यादा अच्छी लगती है, तो आज ये दलिया सब लोग खाने वाले हैं, पापा मम्मी हम सब लोगों के लिए नाश्ते में आज ये दलिया ही बनाई है मैंने। मिर्च जो दिख रही है देखिए कितने बड़े बड़े टुकड़े में काटा है, वो एक्चुअली मैं इसलिए कि जब ये सीटी दे देगी तो मिर्च मैं निकाल दूँगी कि गलती से भी कहीं पापा के प्लेट में ना कटोरी में ना चली जाए। तो ये लीजिए एक सीटी आ गई है और दलिया एकदम तैयार हो गई है फ्रेंड्स।
ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, एकदम पक गई हैं, सब्ज़ियाँ भी पक गई हैं। तो हमने यहाँ पे लगाया है दो सीटी, मुझे लगानी पड़ी दलिया में, तब जाके पकी हैं ये। और चलिए अब इसको मैं बाउल में निकाल देती हूँ, इसकी प्लेटिंग करती हूँ। अभी तो बहुत गर्म है, आपके सामने ही तुरंत कुकर मैंने खोला है। तो ये दलिया की रेसिपी बताइएगा कि आपको कैसी लगी। मैंने थोड़ी सब्ज़ियाँ बड़ी बड़ी कट की थी क्योंकि देखने में अच्छी लगती है दलिया में। तो अगर आपको दलिया की रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।